हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आल, आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेक्यारों देखे, लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, असोक लेलेंड के शेर में, और असोक लेलेंड का शेर जैसा के आप जानते हो, बहुत ही जबरदस शेर, वैल्यू शेर है, बड़ी खबर यहाँ पे निकल के आ रही है, वो भी इलक्ट्रिक वीकल वाली, अब आप कहो गया, इलक्ट्रिक वीकल वाली, बड़ी खबर, मैं कहोंगा, मौका है, इन्वेस्मेंट का, असोक लेलेंड का शेर, अभी भी बहुत सस्ती प्राइसिंग में, इस शेर में कोई भी बन रही है, शेर में, और एक स्ट्रॉंग, मैं कहोंगे, क्रिटिकल पॉइंट पे अभी ये खड़ा है, और इस क्रिटिकल पॉइंट पे इतनी जबरदस्ट न्यूज यहाँ पे निकल किया आ रही है, वो भी इलक्ट्रिक वीकल से रिलेटेड, क्योंकि आपको भी पता है सबको पता है कि इलक्ट्रिक वीकल यही फ्यूचर है, और सारी कंपनी इसी डिरेक्शन में काम कर रही है, और यहाँ पे असोगले लेंड ने कुछ कारनामा किया है, कोई बड़ी पार्टनर्शिप कर रही है, देखते है उसको डिटेल में, साहत मैं टेकनिकल फंडामेंट सारी यहाँ पे बताई जाती है, और आपको अब्जर्वेशन के बारे में बताया जाता है, कैसे आप अब्जर्व करें स्टॉक को टेकनिकली, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लिजे जल्दी, बिल्कुल मुफ्त जानकारी दी जाती है यहाँ पे, और अगर आपने अब तक DM-Ed account नहीं कहोला और sharemarket में invest करना चाहते हो, तो जाएए वीडियो के डेस्ट्रिप्षन में लिंक किदे हो, उसपे क्लिक करके अपना DM-Ed account open कीजिए, तभी आप sharemarket में invest कर पाओगे, अब मैं सीधे लेके सब्तों, आपको अशोग लेलेंड के तरब, यह देख आखे, स्टेशन और बैटरी इन सब पर काम करेगी यहां पर जो इन दोनों कम्पनीज ने असूक लेलेंड और एबी बी इंडिया ने दोनों ने हात मिलाया है किस चीज के लिए इलक्ट्रिक बसेज के लिए जिसकी क्विक चार्ज बैटरी अभी इलक्ट्रिक वीकल्स में जो मीजर प्रॉब्लम में यह है कि आप चार्ज लगाओगे क्या आप आदे घंटे तक चार्ज ही लगता रहेगा आपका कि बैटरी इतनी देर तक चार्ज अप ट्राक आएंगे बसे जाएंगे उसमें तो बहुत बैटरी बड़ी बैटरी चाहिए होगी तो तो एक एक दो गहंटे तक चार्ज ही रहेगे तब तक तो आपका काम ठप हो जाएगा क्योंकि आज की देट में तो दस मिनट पांच मिनट लगते है पेट्रोल बरवाने में चल देते हैं तो यह एक major concern है, this is the major concern with electric vehicles अभी के टाइम पे लेकिन यह जो fast charging, quick charging यह solution उसको अच्छा कर सकता है और यहाँ पे असोग Leland will develop and manufacture electric buses with ABB's TOSA technology और ABB के पास यह technology है जो कि बहुत बढ़िया बात है which stops up the battery in just second while passenger get on, तो यह खबर तो बहुत बढ़ी खबर यहाँ पे मुझे लगी असोग Leland और electric vehicle perspective से क्योंकि भई TOSA technology जो ABB की flash charge technology है वो बहुत ही जबरदस technology वो यहाँ पे असोग Leland के लिए बहुत बढ़िया यह बात है जब इतनी जबरदस technology के साथ tie up तो करना ही था किसी ने किसी के साथ तो यहाँ पे ABB के साथ तो दोनों कंपनीज के लिए अच्छी बात है फिलाल क्या condition चल रहे है दोनों कंपनीज की मुझे लगता है कि यहाँ पे असोग Leland की जो pricing है काफी सस्ते में मिल रहा है और ABB ने जो claim किया है कि जो TOSA fast charging है वो बहुत जबरदस यहाँ पे carbon dioxide बचाएगा और बहुत जल्दी चार्ज करेगा चीजों को बहुत बहतरीन भाई अब यह देखिए अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और जानते है किस चीज के बारे में यह तो आपने देख देखिए क्या deal sign हुए क्या partnership यहाँ पे हुए ABB और असोग Leland की इंडिया के अंदर क्योंकि Central Government की तरफ से push है जोर है कि आपको electric में convert होना ही होना जल्दी है तो यहाँ पे sign तो कर दिया है Memorandum दोनों companies ने आपस में अब असोग Leland को देखिए अभी 82 रुपे के आसपास trade कर रहा है 24,000 करोड का market capitalization है 17 का PE ratio है बहुत ही बहतरी काफी सस्ते में मैं कहूंगा अभी मिल रहा है ज़रा PEG ratio देखिए कितना बढ़िया है profit growth sales growth पिछले कुछ टाइम में गिरावट जरूर आई है यहां पर और कुछ shares गिर्वी रखे हैं लेकिन यहां पर घबराने वाली कोई बात निया कुछ shares गिर्वी रखे हैं लेकिन अगर आप असोग Leland को इठाओ गए सर्च कीज़े गूगल पे देखिए अगर आप देखोगे एक fourth largest company है all over the world जो bus बनाती है असोग Leland बड़ी कमपनी है और खासका truck और दूसरा इंडियन आर्मी की तरफ से बड़े बड़े orders मिलते हैं असोग Leland को किस चीज के लिए truck बनाने के लिए कि यही बड़े बड़े trucks यहां इंडियन आर्मी के लिए यही अब ABB इंडिया को देखिए अब यहां पर दोनों शेर की तरफ मूब कीजिए अब ABB इंडिया जो है industrial solution चाहे automation हो power technology बहुत ही जबरदस से इसके पास है लेकिन यह शेर काफी सस्ते में बीच में बड़ी गिरावट आई कि काफी सस्ती pricing पर आपको मिल रा debt-free share है इसको region के वाज़स से पहले ही share में गिरावट आ गई थी लेकिन पिसले कुछ quarters में धीरे धीरे करके गिरावट जरूर आई है यह इसी के नहीं पूरे auto segment के सारे shares में गिरावट आई थी अब देखिए यह तो होगे fundamentals details और आज का का कारोबार देखते है फिर हम चलते है technicals पे अब 30% के delivery देखने को मिली अर 1337 के लेवल का last price इसका है अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर 1322 का close था लेकिन last price 1337 मतलब aftermarket उपर गया देखिए और यहाँ पे technical पर चलते है असोग लेलेंड के असोग लेलेंड अब मैं आपको already देखिए जब से गिरावट है बहुत तरी कब खतम हुआ यहाँ पर जाके downtrend खतम हुआ 75 के लेबल पर और अब stock की sideways trend चल रहा है तीन टाइप के trend होते हैं uptrend downtrend और sideways trend downtrend के बाद consolidation चल रहा है अब trend से पहले का cycle sideways trend वह चल रहा है यह देखिए downtrend जो चला था वहाँ पर बिल्कुल low point बनाया था वह ऐसे time पर खरीटने बिल्कुल निचले level पर जासा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे double bottom pattern ज़रूर बना है लेकिन यहाँ पर दूसरी बार में यहाँ पर बड़ी खरीदारी देखने को मिली 20 September को क्योंकि उस दिन corporate tax की बड़ी announcement भी हुई थी लेकिन उस दिन बड़ी जैसे यहाँ पर आया था उसके बाद stock consolidated हो फिर नीचे आया है और फिर यहाँ पर फिर बड़ी खरीदारी यहाँ पर होती दीरे-दीरे करके जिस बड़े player ने हाथ मारना था वो बड़ा player अपना धीरा-धीरे करके जमा करता रहता है share और उसके बाद stock धीर-धीरे momentum जरूर था अब जिस level पर अभी यह share खड़ा है वो काफी critical level है 200-day moving average बहुत critical level उसी के आसपस खड़ा है लेकिन positivity बड़ी बढ़ी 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 खबरे आ रही है और यहाँ पर यह देखिए थोड़ा नीचे जरूर गिरा था फिर वापसी momentum तीन और दिन positive volume और छोटे time frame में ले पीचे गया फिर वापसी हुई और वापसी होके अभी जो share है अगर मैं यहाँ पर देखूं यह अपने बिल्कुल critical point पर खड़ा है किसके लिए breakout के लिए इस level को पार करता है तो फिर अगला target सीधे 84-85 कहा है यह देखिए बिल्कुल यह देखिए बिल्कुल अगर आप one hour क time frame है जो आपको अभी दिखा रहा हूँ one hour के time frame आप देख सकते हो कि किस तरीके से stock में आप इसको यह मान के चलिए जब बड़े stock को यह जो main line मैंने draw कर रखिए आप इसको अगर extend करते तो इनके peak के उपर आती है यह अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाओं आपको head and shoulder position critical है और इसमें एक last के hour में बड़ा volume भी देखने को मिल रहा है अच्छी बात है इस टॉक तो positive जरूर जा रहा है लेकिन ABB इंडिया के share को देखिए यहाँ पे बीच में बड़ी गिरावट आई थी एक news आई थी उसके चकर में बड़ी गिरावट आई थी और share ने 1200 के level का low बना है वहाँ से positivity देखने को मिल रही है और ABB इंडिया इतने निचले level पर जिस तरीके से मिल रहा है बहुत ही बढ़िया बात लेकिन यहाँ पर मैं काऊंगा ABB इंडिया में अभी इसको एक strong resistance मिलेगा इस level पर किसमें 1350 से 1340 की इस range में strong resistance मिलेगा और अभी के time frame बे यह बढ़ता इस level तक जरूर आ गया है लेकिन strong resistance की मैंने बात करी इसमें death cross भी अल्रेडी बन चुका है तो अब थोड़ा और छोटे time frame में जाके देखने क्या कुछ चल रहा है इसमें और छोटे time frame पर आप जाओगे तो देखिए stock में अगर आप technical level पर patterns ढूटते हो तो आप patterns को ऐसा मत सोची कि इसमें ये वाला pattern बन रहा होगा आप देखिए chart को आप chart को देखेंगे आपको pattern अपने आप नजर आते रहेंगे ऐसा नहीं कि आपको इस type pattern ढूटना है तो आपको कोई ने कोई pattern खुद बना लोगे अगर आपको इस तरीके से देखोगे तो यहां पर द अच्छी news यह है मैं कहूंगा fast charging से related उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो शेर कीजिए like कीजिए चैनल सब्सक्राइब गया तो जल्दी से subscribe कर ले बैल आकन को प्रेस कर ले जिससे आपको notification आती रहे गया and thank you thank you for watching the video